भीषण ठंड के बीच में आप नर्मदा तट पे स्वच्छता अभियान चला रहे हैं, एक video भी वायरल हो रहा है। ये किस तरह से आपने ये विचार किया और ये अभियान किस तरह से आप आगे बढ़ा रहे हैं?
दरअसल देखिए, हम खुद एक आम जनता के बीच में रहने वाले लोग हैं और जब हम खुद जाते हैं तट पे, तो जब हम जाते हों, जब हमें खुद अच्छा नहीं लगता, जब हमें खुद अच्छा नहीं लगता तो जो दूसरे आते होंगे उन्हें कैसा अच्छा लगता होगा। तब मन में ये विचार आया, जो हर्ष और उल्लास के साथ भक्तगण, सेवकगण अपनी मेहनत कर रहे हैं और उसे उत्साह के रूप में मना रहे हैं उस कार्यक्रम को, जब जब भी नर्मदा तट पे मनाया जाता है, तो होता क्या है, इंसान ने अपनी खुशी तो इजहार कर दी, परंतु दिक्कत ये हो जाती है कि हम जो गंदगी फैला के गए हैं उसको कौन समेटेगा। आते हैं भक्तगण, सुबह आते हैं, साफ करते हैं, सफाई करते हैं और उस दौरान कुछ भक्तगण ऐसे भी आते हैं जो सिर्फ पूजा करने के लिए आ रहे हैं। और जब वो पूजा करने आते हैं और जब उन्हें वो गंदगी दिखती होगी तो वो जिस पीस ऑफ माइंड के साथ आते हैं वो कहीं ना कहीं वो उनके मन में एक खिन्नता थोड़ी ही बहुत सही आती होगी, पर आती ज़रूर होगी। तो फिर ये लगा कि जब भी ऐसे उत्सव होते हों, कार्यक्रम होते हों, उसके बाद अगर ही साफ सफाई कर दी जाए तो जो सुबह आते हैं उन जिस खुशी की तलाश में, जिस शांति की तलाश में वो पूजा करने आते हैं, उनको वो मिल जाए उस समय। और जब वो मिल जाएगी तो हमको भी खुशी अपने आप मिल जाएगी। तब से ये कोशिश चालू की है कि कम से कम जिस समय ये उल्लास उत्साह वाले कार्यक्रम हों वहाँ पे, तो उस रात्रि को हम सफाई कर दें वहाँ पे।
काफी भीषण ठंड थी, अभी एक जो video आया उस दिन काफी सा, साठ डिग्री ठंड थी, उस उस दौर में भी आपकी टीम।
भक्तों को ठंड कहाँ लगती है, उनको तो सिर्फ अपने काम दिखते हैं और सेवा दिखती है। तो ठंड चलता है, छोटी मोटी बातें हैं, हमें हमारा काम दिखता है, फिर हमें हमारी सेवा दिखती है और हमारे साथ हमारी इस पहल को देख के और भक्तगण जुड़ जाएं और सेवक लोग जुड़ जाएं और इस चीज को तभी के तभी अगर वो करना शुरू कर दें तो एक बहुत अच्छी बात हो जाएगी। तो कोशिश ये है कि भाई अगर मैं शुरू कर सकता हूँ और जो दूसरे ऑलरेडी पहले से ही शुरू हैं, बस उन्हें उन जुड़ना बस तो है, जुड़ जाएंगे, सब खुश हो जाएंगे।